Five four three two one. परमात्मा द्वारा रचित इस सृष्टि का विस्तार अनंत है। इस विपुल विस्तार के संतुलन को बनाए रखने की ज़िम्मेदारी मनुष्य को प्रदान की गई है। चाहे आस्था की दृष्टि से देखें या विज्ञान की, परमात्मा ने मनुष्य को सब कुछ देकर भेजा है जो किसी अन्य प्राणी को नसीब नहीं हुआ। चाहे मानवीय शरीर की अतुलनीय शारीरिक संरचना हो या उसका मानसिक विकास हो अथवा धर्म, संस्कृति, विज्ञान, तकनीकी व अध्यात्म जैसी संभावनाओं को साकार करने की सामर्थ्य हो, मनुष्य को विधाता द्वारा कुछ ज़्यादा व अतिरिक्त विशेषताएँ दे करके भेजा गया है। इन विशेषताओं को मनुष्य को प्रदान करने के पीछे सृष्टिकर्ता के मन में कोई भेदभाव रहा होगा, ऐसा नहीं कहा जा सकता। इन विशेषताओं के मिलने के साथ ही विधाता ने मनुष्य को एक महती ज़िम्मेदारी प्रदान कर दी है कि वह सृष्टि का संतुलन बनाए रखने में परमात्मा के सक्षम सहयोगी की भूमिका निभाए और उस संतुलन को बनाए रखने के लिए जिस गुण से मनुष्य को नवाजा गया है, उसका नाम है संवेदना। भाव संवेदनाएँ ही मनुष्य की आत्मिक प्रगति की सच्ची कसौटी हैं। मनुष्य यदि परोपकार की संवेदना की विभूति से आभूषित नहीं है तो उसका जीवन मृत प्राय ही कहा जा सकता है। इंसान होकर यदि उसमें इंसानियत का अभाव है तो इसे मानवोचित नहीं कहा जा सकता।
इंसानियत का अर्थ मात्र दूसरे मनुष्यों के प्रति अपनी संवेदना की अभिव्यक्ति करना नहीं, बल्कि संपूर्ण जीव जगत, हर प्राणी, सृष्टि के प्रत्येक घटक के प्रति संवेदना की भावना रखना है। आज जब ऐसी घटनाएँ प्रचुरता से घटती दिखाई पड़ती हैं, जिनमें मनुष्य दूसरे प्राणियों के प्रति हिंसक, क्रूर व्यवहार करता दिखाई पड़ता है तो शंका होने लगती है कि क्या मानव मानवता को भुला ही चुका है? क्या उसे अपने मानवोचित कर्तव्यों एवं ईश्वर प्रदत्त उत्तरदायित्वों का जरा सा भी ज्ञान नहीं है? पशुओं के प्रति विगत दिनों तेज़ी से बढ़ती क्रूरता की घटनाओं को देखकर तो कभी-कभी ऐसा ही लगने लगता है। विगत दिनों बेंगलुरु में एक घटी घटना को देखकर तो ऐसा ही सोचने को मन विवश सा हो जाता है। वहाँ एक महिला ने एक कुतिया को उसके घर के बाहर बच्चे जन्मने पर इतना मारा कि आस पड़ोस के लोगों को उसे बचाने बीच में आना पड़ा। उसका अपराध मात्र इतना ही था कि उसने उस महिला के घर के दरवाजे के सामने बच्चे जन्म दिए थे। क्रोध से पराधीन उस महिला ने एक एक करके उस कुतिया के पंद्रह बच्चों को सड़क पर पटक कर मारा कि उनमें से प्रत्येक की मृत्यु हो गई। उन मृत शरीरों में से कुछ की तो आंतें तक बाहर आ गई थीं। यह दुष्कर्म उस नारी के द्वारा हुआ जिसकी पहचान ही ममत्व के गुण से होती है।
ऐसी घटना को देखकर कभी कभी तो लगता है कि इनके भीतर मानवीय हृदय है भी या नहीं। पुराणों, इतिहासों में वर्णित असुरों, राक्षसों के जैसे कृत्य बताए गए हैं, ये घटनाएँ कुछ वैसी ही मनःस्थिति को दर्शाती हैं। कुछ ऐसी ही घटना एक मेडिकल कॉलेज के छात्रों द्वारा भी घटित हुई। मात्र अपने मनोरंजन के लिए और एक रोमांचक वीडियो अपने फेसबुक पेज पर डालने के भाव से एक मेडिकल कॉलेज के दो छात्रों ने एक अबोध पशु को, एक कुत्ते को मेडिकल कॉलेज की छत से नीचे फेंक दिया। फेंकते समय उनके मुख पर अपराध का जरा सा बोध न था, बल्कि एक बर्बर प्रसन्नता के भाव छलक रहे थे। कल्पना करें कि ये मेडिकल के छात्र आगे चलकर चिकित्सक बनेंगे तो क्या चिकित्सा के मूल गुण मानवता से सुशोभित होंगे अथवा नहीं। शोध आंकड़े दर्शाते हैं कि विगत कुछ वर्षों में पशुओं पर बढ़ते अत्याचार की खबरें आम हो गई हैं। कुत्ते, बिल्ली, घोड़े या अन्य पालतू पशु इस बर्बरता के सबसे पहले शिकार होते हैं। सर्वेक्षण के अनुसार पशुओं पर की जाने वाली बर्बरता में 70 प्रतिशत कुत्ते, 21 प्रतिशत बिल्ली व शेष में अन्य तरह के प्राणी सम्मिलित हैं।